Hello friends, welcome to namikakitchen. आज मैं आप लोग के साथ कड़ी पत्ते की चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ और इसको मैंने पाउडर फॉर्म में बनाया है, तो आप एक बार बनाकर इसको पूरे महीने भर तक के लिए स्टोर करके खा सकते हैं। तो ये कड़ी पत्ता मेरे गार्डन का ही है, उसको मैंने अच्छे से धोकर सुखा लिया था। आप चाहे तो फ़ैन के नीचे सुखा लीजिए और अगर धूप है तो आधे घंटे में अच्छे से सूख जाएँगे। कड़ी पत्ते में बहुत अधिक मात्रा में न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, विटामिन ए, बी, खून की कमी को भी ये दूर करता है, डायबिटीज़ को रेगुलेट करता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरा हुआ है, इसमें काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट्स है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, हार्ट हेल्थ को अच्छा रखता है और साथ ही साथ ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को लो करके रखता है। वेट लॉस में भी ये बहुत ही गुणकारी है। आँखों के लिए भी ये बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में विटामिन ए पाया जाता है। लीवर को भी ये स्वस्थ रखता है, स्किन को अच्छा रखता है। तो इतने सारे गुणों को जानकर आप भी कड़ी पत्ता का सेवन करना तो आज से ही शुरू कर दीजिएगा। और इसकी चटनी को बनाने के लिए मैंने ले लिया है तीन बड़े चम्मच Flaxseed. Flaxseeds भी सबसे ज़्यादा रिच होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स में, ये वेट मैनेजमेंट करने में हेल्प करता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में फाइबर होता है, इसलिए डायबिटीज़ के लिए अच्छा होता है। साथ ही साथ ये कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी लो करके रखता है, ब्लड प्रेशर को भी ये रिड्यूस करके रखता है और शुगर लेवल को भी ये स्टेबलाइज करके रखता है। जो मेन न्यूट्रिएंट्स इसमें पाया जाता है वो है dietary fibre, protein, iron, calcium, manganese, phosphorus और कॉपर। ये बहुत इजी है और वर्सेटाइल है, इसको हम किसी भी तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो इस चटनी में मैंने डाल दिया और Coriander seeds, कोरिएंडर मतलब धनिया, इसके दो चम्मच डाल दिए बड़े, और ज़ीरा एक बड़ा चम्मच डाल दिया और चार से पाँच मैंने Black pepper मतलब काली मिर्च डाल दिया। सबको थोड़ा सा भून लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन चार मिनट तक के लिए और बस निकाल कर रख लेंगे एक तरफ। ये है Roasted chana, ये भी बहुत ही गुणकारी होता है, इसमें भी बहुत अधिक मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है और प्रोटीन भी। और ये Roasted Peanuts है, ये भी बहुत ही गुणकारी होता है, तो इसीलिए मैंने सबके दो दो चम्मच दिए, आप चाहे तो अधिक मात्रा में भी दे सकते हैं। ये है कश्मीरी लाल मिर्च, इसके मैंने दो चार ले लिए हैं और बीज निकाल दिया ताकि तीखा कम हो जाए। अगर आप तीखा खाते हैं तो बीज मत निकालिएगा और ज़्यादा मिर्ची भी इसमें आप ऐड कर सकते हैं। लहसुन भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं ऐड किया है। अब उसी कढ़ाई में मैंने सूखे पत्ते जो है कड़ी पत्ता के उसको डाल दिया और इसको भी हम लो टू मीडियम फ्लेम पे ही थोड़ा करारे होने तक भून लेंगे। तो किसी में भी पानी नहीं रहेगा ना तो ये बहुत दिन तक चलेगा आपका। तो लहसुन डालने से थोड़ा सा इसमें नमी आ सकता है, नहीं तो लहसुन डालने से भी ख़राब नहीं हो, होता है, आप उसको फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें नहीं डाला है। Flaxseed की चटनी की रेसिपी मैंने शेयर की थी, उसमें मैंने Flaxseed में मैंने डाला था लहसुन, तो इसमें आज मैं नहीं डाल रही हूँ, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं। और ये देखिए कितने करारे हो गए थे, तो गैस का फ्लेम इसी वक्त ऑफ कर दीजिएगा और इनको ठंडा होने दीजिएगा। जब ये ठंडा हो जाए तो सबको एक साथ हम बढ़िया से पीस लेंगे।
अब इसका एक हम पाउडर बना लेंगे और डाल दिया मैंने इसमें काला नमक, आप चाहे तो सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और इसका एक बढ़िया सा पाउडर बनाने के बाद इसको हम एक एयर टाइट बॉटल में स्टोर करके रख देंगे। और ये बाहर रखें तो भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसमें कोई भी नमी वाली चीज़ हमने ऐड नहीं किया है। फिर भी आप इसको एक ग्लास बॉटल में रख के फ्रिज में आप आराम से एक महीने तक इसको खा सकते हैं। नमक थोड़ा मैंने टेस्ट किया, एकदम बढ़िया परफेक्ट था। अगर कम लगे तो आप इसी वक्त नमक थोड़ा डाल दीजिएगा। और ये देखिए हमारा healthy chutney, या आप इसको पोड़ी बोल लीजिए, बनकर बिल्कुल रेडी था। इसको आप दही के साथ खा सकते हैं, स्मूदी के साथ खा सकते हैं, दाल चावल के साथ खा सकते हैं। साइड में एक चम्मच रोज़ ले लीजिएगा, ब्रेकफास्ट में एक चम्मच ले लीजिए या लंच या डिनर में एक चम्मच लेकर इसको खा लीजिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.